नमस्कार, आप देख रहे हैं JMD News और मैं हूं आपके साथ शुभांगी पांडे और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित पवन तिवारी जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो जैसा कि कार्तिक पूर्णिमा का पावन पर्व है, जिसे देव दीपावली भी कहते हैं, ये हिंदू में मशहूर ऐसे त्योहार है जिसका अपना ही महत्व है। महत्व स्नान का है, महत्व दान का है। तो चलिए पंडित जी से जानते हैं कि इस विशेष पर्व के बारे में। पंडित जी, सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि कार्तिक पूर्णिमा क्यों मनाते हैं?
शुभांगी जी, बहुत अच्छा प्रश्न है और बहुत अच्छा विषय है हमारे दर्शकों के लिए देव दीपावली और कार्तिक पूर्णिमा को लेकर।
जी।
क्यों मनाते हैं कार्तिक पूर्णिमा आपने पूछा है, तो पौराणिक मान्यताओं में हर महीने की पूर्णिमा तिथि को धार्मिक दृष्टि से खास माना जाता है, लेकिन वर्ष में कुछ ऐसी पूर्णिमा तिथियां भी होती हैं जो कि धर्म कर्म के हिसाब से बेहद महत्वपूर्ण होती हैं। उन्हीं में से एक कार्तिक पूर्णिमा मानी जाती है और जो कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि होती है, इस दिन भगवान विष्णु के मत्स्यावतार का प्राकट्य हुआ था। कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान का मत्स्य अवतार हुआ था, इस वजह से तिथि धार्मिक दृष्टि से बहुत खास मानी जाती है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का और दान व पुण्य करने का शास्त्रों में भी विशेष महत्व है। और इस दिन ही भगवान शिव ने त्रिपुरासुर नामक राक्षस का अंत किया था। इस वजह से कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। वहीं सिख धर्म में इस कार्तिक पूर्णिमा के दिन को बहुत खास माना जाता है, क्योंकि कार्तिक पूर्णिमा के दिन सिखों के प्रथम गुरु गुरु नानक देव जी का अवतरण हुआ था। इसलिए ये कार्तिक पूर्णिमा विशेष है। और कार्तिक पूर्णिमा पर जैसे कि हमने पहले भी बताया कि भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लिया था, इसे देव दीपावली भी कहते हैं। इसे भगवान विष्णु का पहला अवतार माना जाता है। प्राचीन समय में जब जल प्रलय आई थी इस सृष्टि में, तो मत्स्य के रूप में भगवान ने पूरे संसार की रक्षा की थी। कार्तिक पूर्णिमा को देवताओं की दीपावली के रूप में भी मनाया जाता है और इस कारण इसे देव दीपावली भी कहते हैं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन गंगा नदी में स्नान करना, गंगा नदी में डुबकी लगाने को शास्त्रों में विशेष पुण्यदायी बताया गया है। ऐसा करने से जन्म जन्मों के पापों का अंत होता है और इस दिन स्वर्ग से देवता लोग भी आकर के गंगा में स्नान करते हैं, इसलिए इस दिन गंगा स्नान जरूर करें। हाँ, अगर आपके लिए ये गंगा जी में जाकर के स्नान कर पाना संभव ना हो तो घर पर ही स्नान के जल में गंगा जल मिला करके स्नान करें, लेकिन गंगा स्नान जरूर करें, चाहे वो घर पर करें या पुण्य क्षेत्र पर पहुंच करके हरिद्वार, काशी, बनारस, त्रिवेणी या किसी ऐसे पुण्य स्थान पर जैसे कि जहाँ गंगा का पावन उद्गम हो, तट हो, वहाँ पर जाकर के स्नान करें।
पंडित जी कहते हैं कि इस पर्व का जितना महत्व है उतना ही इसमें किए जाने वाले दान का भी महत्व है। आपसे जानना चाहेंगे कि कार्तिक पूर्णिमा पर क्या दान करना चाहिए?
देखिए, इस दिन सभी को अपनी क्षमता के अनुसार दान जरूर करना चाहिए।
जी।
अगर आप चाहें तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन फल, गुड़, अनाज और वस्त्रों का दान कर सकते हैं। वैसे तो शास्त्रों में पूर्णिमा का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित बताया गया है और है भी, इसलिए पूर्णिमा के दिन माँ माँ लक्ष्मी की प्रिय वस्तु जैसे अक्षत यानी चावल, नारियल और दूध की बनी मिठाइयों का दान करना सबसे शुभ है। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का वास आपके घर पर होता है।
जी पंडित जी, कार्तिक पूर्णिमा की जो पूजा होगी उसका शुभ मुहूर्त क्या है?
देखिए, कार्तिक पूर्णिमा तिथि का आरंभ 18 नवंबर को दोपहर बारह बजकर एक मिनट से होगा और पूर्णिमा तिथि का समापन 19 नवंबर को दोपहर दो बजकर अट्ठाईस मिनट तक पूर्णिमा तिथि का स्नान व पूर्णिमा तिथि रहेगी।
जी।
अगर शुभ मुहूर्त की बात करें तो 19 नवंबर को दो बजकर अट्ठाईस मिनट तक शुभ समय रहेगा दान करने का और 19 नवंबर को सूर्यास्त से पहले तक भी आप दान कर सकते हैं, क्योंकि उदया तिथि के कारण पूरे दिन पूर्णिमा तिथि मान्य होगी 19 तारीख को। और कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को तुलसी पूजन का विशेष महत्व है। यदि देव प्रबोधिनी एकादशी पर आप तुलसी विवाह व तुलसी पूजन न कर पाए हों तो कार्तिक पूर्णिमा पर माँ तुलसी का पूजन करके उन्हें सौभाग्य सामग्री, सुहाग की सामान, सुहाग सुहाग की वस्तुएं भेंट कर सकते हैं।
जी।
ऐसा अगर आप करेंगे तो आपके घर में सुख समृद्धि का आगमन होता है और भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। तो सौभाग्य सामग्री और तुलसी पूजन भी करना चाहिए इस कार्तिक पूर्णिमा पर।
पंडित जी, कार्तिक पूर्णिमा से जुड़ी क्या कुछ मान्यताएं भी हैं? अगर हैं तो हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, मान्यताओं की अगर बात करें तो कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है।
जी।
ऐसी मान्यता है कि इस तिथि पर भगवान शिव ने त्रिपुरासुर नाम के दैत्य का वध किया था और इसी वजह से इसे त्रिपुरारी पूर्णिमा भी कहते हैं।
जी।
और कार्तिक माह की अंतिम तिथि यानी पूर्णिमा पर इस महीने के स्नान समाप्त हो जाएंगे। कार्तिक स्नान का महत्व होता है शुभांगी जी, बहुत सारी स्त्रियां, महिलाएं, बच्चे व कन्याएं कार्तिक स्नान करती हैं, यानी सूर्योदय से पूर्व चंद्रमा की छाया में स्नान किया जाता है, जो कि ब्रह्म मुहूर्त में किया जाता है 4 से 5 बजे के बीच।
जी। जी।
ऐसी मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा पर पवित्र नदी में स्नान, दीपदान, पूजा, आरती, हवन व दान पुण्य करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है।
जी पंडित जी, कार्तिक पूर्णिमा पर कौन-कौन से शुभ काम किए जा सकते हैं?
देखिए, सबसे पहले इस दिन भगवान सत्यनारायण की कथा पढ़नी चाहिए व सुननी चाहिए और जरूरतमंद लोगों को फल, अनाज, दाल, चावल, गर्म वस्त्र आदि का दान करना चाहिए। दूसरा काम है, कार्तिक पूर्णिमा पर अगर नदी में स्नान करने नहीं जा पा रहे हैं आप, तो घर में ही सुबह जल्दी उठें और पानी में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर के स्नान करें।
जी।
व स्नान करते समय सभी तीर्थों, सभी नदियों का स्मरण, ध्यान व प्रणाम भी करें। तीसरा काम है कि सुबह जल्दी उठें और स्नान करने के बाद सूर्य भगवान को जल जरूर दें और जल जब भगवान सूर्य को अर्पित करें तो तांबे के लोटे से अर्पित करें और अर्घ देते समय सूर्य के मंत्रों का जाप करें व किसी गौशाला में जाकर के हरी घास का दान करें व गाँव गैयों को हरी घास व हरा चारा जरूर खिलाएं।
जी।
और इस पूर्णिमा के दिन शिवलिंग पर भी जल चढ़ा सकते हैं, भगवान शिव का पूजन भी कर सकते हैं और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर सकते हैं।
जी।
कपूर जला करके आरती करें और भगवान शिव के साथ गणेश जी, माँ पार्वती व कार्तिकेय स्वामी व नंदी जी की भी विशेष पूजा करें। हाँ, हनुमान जी के सामने दीपक जलाकर हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ भी कर सकते हैं इस देव दीपावली यानी कार्तिक पूर्णिमा के दिन।
जी। पंडित जी, देव दीपावली के दिन दीपदान का क्या महत्व होता है?
देखिए, कार्तिक माह की पूर्णिमा तिथि के दिन देव दीपावली का पर्व मनाया जाता है। इस दिन वाराणसी की गंगा नदी में यानी वाराणसी शहर में, वाराणसी में जन्म मुक्ति मही जानी ज्ञान खानी अगहान करी, जहां बस संभ भवान शोकाशी से कसना, ऐसा कहा गया है कि जहां भगवान शंकर व मां पार्वती ने निवास किया हो उस काशी में सभी को जाना चाहिए। तो उसी काशी में गंगा नदी में दीपदान करने का विधान है। कार्तिक माह की पूर्णिमा तिथि के दिन देव दीपावली का पर्व मनाया जाता है। कार्तिक पूर्णिमा का हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में विशेष स्थान है और इस दिन भगवान विष्णु ने मत्स्यावतार लेकर धरती से, धरती की प्रलय से रक्षा की थी। वहीं दूसरी ओर भगवान शिव ने इस दिन त्रिपुरासुर नामक राक्षस का अंत कर देवताओं को उसके आतंक से मुक्ति दिलाई थी। इसी उपलक्ष्य में इस देव दीपावली के दिन स्वयं देवता दीपावली का पर्व मनाते हैं। हिंदू धर्म में दीपावली का त्यौहार सबसे बड़े त्योहारों में से एक है। हालांकि इसका आयोजन कार्तिक माह की अमावस्या तिथि के दिन किया जाता है, अमावस्या तिथि के दिन होता है। और इस दिन आम जनमानस भगवान राम के अयोध्या वापस लौटने की खुशी में इस दीपावली का त्यौहार मनाते हैं। लेकिन कार्तिक माह की पूर्णिमा तिथि के दिन देवता स्वयं काशी यानी वाराणसी में मां गंगा के तट पर आकर के दीपावली मनाते हैं और इस दिन को देव दीपावली कहा जाता है। पौराणिक कथा है कि इस दिन भगवान शिव ने अपने त्रिशूल से त्रिपुरासुर नामक राक्षस का वध किया था और त्रिपुरासुर के आतंक से मुक्त होने की खुशी में सारे देवता काशी आए थे और वहां आकर के भगवान शिव का पूजन किया और दीपावली भी मनाई। तब से आज तक देव दीपावली काशी में मनाई जाती है। देव दीपावली के दिन विशेषकर गंगा नदी या दूसरी पवित्र नदियों में दीपदान करने का विधान है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन बनारस में गंगा जी के घाटों पर स्वयं देवता भी दीपावली मनाते हैं और उस दिन गंगा नदी के घाटों पर दीप और दीपदान करना देवताओं के साथ दीपावली मनाने के तुल्य माना जाता है। और कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लिया था, इसलिए देव दीपावली पर दीपदान करने से वैकुंठ लोक के द्वार खुल जाते हैं। तो अगर आप सीधे वैकुंठ जाना चाहते हैं, वैकुंठ की कामना है, भगवान के प्रिय होना चाहते हैं, तो इस देव दीपावली पर किसी पवित्र नदी पर पाँच, सात, ग्यारह, नौ, इक्कीस और आपकी जितनी भी सामर्थ्य है दीप जरूर जलाएं, परिवार के साथ जाएं और सभी बच्चों में भी यह संस्कार डालें। ये विशेष बात है।
जी पंडित जी, कार्तिक पूर्णिमा यानी कि देव दीपावली का सनातन धर्म में कहते हैं विशेष महत्व है। मान्यता यह भी है कि अगर अपनी इच्छा अनुसार इस दिन स्थान विशेष पर दीपक जलाया जाता है तो सभी देवी देवता प्रसन्न होते हैं और इच्छा अनुसार फल की प्राप्ति भी होती है। लेकिन ऐसा क्यों होता है?
देखिए, ऐसा क्यों होता है इस पर बाद में जाएंगे, लेकिन इसको क्या करना कहाँ चाहिए, वो स्थान कौन-कौन से हैं, किस भाव से करना चाहिए, कौन सी मनोकामना के लिए दीपक जलाना चाहिए और कहाँ पर जलाना चाहिए।
जी। जी।
अगर आपकी इनकम में वृद्धि नहीं हो रही है, बहुत सारे लोग ऐसे परेशान होंगे हमारे दर्शक, तो देव दीपावली कार्तिक पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी के सामने गाय के घी का दीपक जलाएं।
जी।
ऐसा अगर करते हैं तो आपकी इनकम में बढ़ोतरी होगी ही, साथ ही आपको आय के नए स्रोत भी प्राप्त होंगे। अगर आप आए दिन दुर्घटनाओं का शिकार होते रहते हैं, आपके साथ घटना दुर्घटना होती रहती है, एक्सीडेंट होते हैं, छोटी मोटी चोटें लगती हैं, तो इस देव दीपावली के दिन आप पवन सुत हनुमान जी की प्रतिमा, या अगर कोई हनुमान जी का मंदिर हो तो मंदिर में, और अगर मंदिर जाना संभव ना हो तो हनुमान जी के चित्र के पास एक दीपक जलाएं। ऐसा अगर करेंगे तो दुर्घटनाओं से राहत मिलेगी। साथ ही आपके जो विरोधी हैं, जो दुश्मन है, वो भी परास्त होंगे, यानी एक पंथ दो काज हो जाएंगे। तो इस देव दीपावली हनुमान जी के सामने भी दीपक जलाना है, बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके बच्चे का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा हो, या फिर वो मेहनत बहुत करता हो, बहुत पढ़ता हो, लेकिन उसके अनुसार उसके अंक ना आते हो, उसको सफलता ना मिल रही हो, तो आपको परेशान नहीं होना है। बल्कि इस देव दीपावली के दिन माँ सरस्वती जी का कोई चित्र हो या किसी मंदिर में माँ सरस्वती की मूर्ति हो, तो उनके सामने देशी घी का एक दीपक जला दीजिए। और इसके साथ ही मनी मन प्रार्थना करें कि हे सरस्वती माँ, विद्या की देवी, मुझे बुद्धि, विद्या और सफलता का आशीर्वाद दीजिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। और अगर आप नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं, तरक्की पाना चाहते हैं, या फिर नई नौकरी प्राप्त करना चाहते हो, तो आपको देव दीपावली के दिन भगवान विष्णु के आगे, यानी विष्णु के विष्णु जी के सामने दीपक जलाना होगा। ऐसा करने से आपको नौकरी में तरक्की मिलेगी। और यदि आप बेरोजगार हैं तो आपको रोजगार भी अवश्य मिलेगा, यानी नौकरी भी प्राप्त हो जाएगी।
और अगर कोई जातक या फिर घर परिवार का कोई सदस्य रोज व आए दिन बीमार रहता हो तो इस देव दीपावली के दिन भगवान सूर्य की प्रतिमा, फोटो या सूर्य यंत्र स्थापित कर लें और उसके सामने दीपक जलाएं और मन ही मन बीमारी दूर करने की प्रार्थना भगवान सूर्य से करें। ऐसा करने से बीमारी जल्द ठीक हो जाती है। और धन, और अगर आपको धन प्राप्ति करनी है, धन चाहिए, बहुत सारा चाहिए, तो आपको धन का अभाव है और धन की तंगी में आप जीवन यापन कर रहे हैं, तो इसके लिए आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। केवल देव दीपावली के दिन भगवान कुबेर, अभी दीपावली में आपने पूजन किया होगा, तो भगवान कुबेर जी के सामने एक दीपक जलाना है। ऐसा करने से धन की प्राप्ति के साथ आपका रुका व फंसा हुआ धन भी वापस आ जाएगा। और अगर आप प्रेम पाना चाहते हैं, अपने साथी का प्यार पाना चाहते हैं, या फिर जीवन में प्रेम पाने के लिए, आपके जीवन में अगर प्रेम का अभाव है, उसको पाने के लिए देव दीपावली के दिन भगवान कृष्ण के समक्ष गाय के घी का दीपक जलाएं। ऐसा करने से आपको आपके साथी का प्रेम तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथी के प्रति विश्वास भी बढ़ेगा। तो कृष्ण जी के सामने दीपक जलाना है प्रेम और विश्वास पाने के लिए। और रोग निवारण के लिए अगर आप या परिवार का कोई सदस्य लंबे समय से बीमार है तो इस देव दीपावली के दिन सूर्य की मूर्ति हो या फिर सूर्य यंत्र हो, सूर्य यंत्र स्थापित कर लें और उसके समक्ष एक दीपक जलाएं। ऐसा करने से रोग जल्द ठीक होगा और रोगों से छुटकारा मिलेगा। और अगर बिजनेस व उन्नति के लिए, अगर बिजनेस या कारोबार आपका सही नहीं चल रहा या बिजनेस में घाटा हो रहा है, तो इस दिन गणेश जी की प्रतिमा के आगे आपको बस एक दीपक जलाना है। बिजनेस में धन की प्राप्ति होगी, व्यापार में वृद्धि के साथ विस्तार भी होगा आपके व्यापार का। तो देव, तो ये कुछ मुख्य स्थान हैं, मुख्य बातें हैं जो हम हम समझ सकते हैं कि जो हमारे दर्शकों के प्रमुख प्रश्न होंगे। बहुत सारे लोग बच्चों, बहुत सारे ऐसे माता पिता हैं जिनके बच्चों के बच्चों का पढ़ने में मन नहीं लगता, तो उनको कहाँ पर दीपक जलाना है।
जी।
रोगों से परेशान है तो उन्हें कहाँ पर दीपक जलाना है। अगर आप व्यापार से परेशान हैं, व्यापार आपका नहीं चल रहा है, पैसा फंसा हुआ है, तो आपको ये उपाय करना है। तो उन उपायों की भी बात शुभांगी जी हमने अपने दर्शकों को बताई है। अगर ये करेंगे तो उन्हें लाभ भी जरूर होगा।
पंडित जी, देव दीपावली मनाने के पीछे खास कारण क्या है?
देखिए, देव दीपावली मनाने के पीछे पौराणिक मान्यताएं हैं।
जी।
पौराणिक मान्यताओं के अनुसार देव दीपावली के दिन भगवान शिव ने त्रिपुरासुर राक्षस का संहार किया था, जिसकी वजह से वो त्रिपुरारी के रूप में पूजित हुए। भगवान शिव का एक नाम त्रिपुरारी भी है।
जी।
और इसी दिन भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लिया था। तीसरा कारण है कि कार्तिक पूर्णिमा को ही श्री कृष्ण भगवान को आत्मबोध हुआ था।
और ये भी कहा जाता है कि इसी दिन देवी तुलसी जी का भी प्राकट्य हुआ था। देव दीपावली के दिन, देव उठनी एकादशी के दिन देवता जागृत होते हैं और कार्तिक पूर्णिमा के दिन वो यमुना तट पर स्नान कर कर दिवाली मनाते हैं, इसीलिए इसे देव दीपावली भी कहा जाता है। और कार्तिक पूर्णिमा को ब्रह्मा, विष्णु, शिव, अंगिरा और आदित्य आदि ने महापुनीत पर्व इसे प्रमाणित किया है। और इसी दिन गुरु नानक देव महाराज का जन्म हुआ था।
जी।
तो ये मुख्य कारण है कुछ जिनकी वजह से ये कार्तिक पूर्णिमा विशेष व देव दीपावली के रूप में मनाई जाती है।
पंडित जी, कार्तिक पूर्णिमा पर नदी स्नान और दीपदान करने का क्या फायदा होता है?
देखिए, कार्तिक माह की पूर्णिमा के दिन को देव दीपावली का पर्व मनाया जाता है और इस दिन पवित्र नदी में स्नान करना व पवित्र नदी में दीपदान करने का विशेष महत्व है। देवोत्थानी एकादशी के दिन देवता जागृत होते हैं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन वो पवित्र नदियों पर यमुना, गंगा, कावेरी, नर्मदा पर स्नान करके दीपावली मनाते हैं। कार्तिक के पूरे माह में, जैसे कि भी हमने पूर्व में बताया, पवित्र नदी में स्नान करने का प्रचलन और महत्व रहा है।
जी।
इस महीने में भगवान श्री हरि जल में ही निवास करते हैं। मदन पारिजात के अनुसार कार्तिक माह में इंद्रियों पर संयम रखकर चांद तारों की मौजूदगी में सूर्योदय से पूर्व ही पुण्य प्राप्ति के लिए स्नान नित्य करना चाहिए।
जी।
ऐसा बहुत सारी महिलाएं, स्त्रियां, बच्चे करते हैं। खासकर पूर्णिमा के दिन ऐसा स्नान करना अति उत्तम माना गया है। देव दीपावली के दिन सभी देवता गंगा नदी के घाटों पर आकर दीप जलाकर अपनी प्रसन्नता को दर्शाते हैं। इसलिए दीपदान का बहुत ही महत्व है। कार्तिक महीने में भगवान विष्णु या उनके अवतारों के समक्ष दीपदान करने से समस्त यज्ञों, तीर्थों और सभी प्रकार के दानों का फल प्राप्त होता है। कैसे प्राप्त होता है?
जी।
संकट से मुक्ति मिलती है। नदी, तालाब आदि जगहों पर दीपदान करने से सभी तरह के संकट समाप्त होते हैं और अकाल मृत्यु नहीं होती। यम, शनि, राहु और केतु के पूरे बुरे प्रभाव से जातक बच जाता है। सभी तरह के अलाएं, अला बला, ग्रह कलह, संकटों से बचने के लिए भी दीपदान करते हैं। दूसरा, कर्ज मुक्ति के लिए दीपदान करते हैं। दीपदान करने से जातक कर्ज से भी मुक्ति पा जाता है। अगर आप कर्ज से परेशान हैं तो जरूर दीपदान करें।
जी।
और तीसरा कारण है पुनर्जन्म का कष्ट भी मिटता है। कार्तिक पूर्णिमा को संध्या के समय त्रिपुरोत्सव करके कहा गया है, कीटा पतंगा मशकाश्च वृक्षे जले स्थले ये विचरन्ति जीवा दृष्ट्वा प्रदीपम नहीं जन्म भागिनस्ते मुक्त रूपा ही भवति तत्र। इन मंत्रों से दीपदान करें तो पुनर्जन्म का कष्ट नहीं होता। अपने मृतकों की सदगति के लिए, अपने पूर्वजों की सदगति के लिए भी लोग इस दीपावली, देव दीपावली दीपदान करते हैं। और इतना ही नहीं, चौथा कारण मनोकामना पूर्ण होती है। इस दिन गंगा के तट पर जाकर स्नान कर, दीप जलाकर देवताओं से किसी मनोकामना को लेकर प्रार्थना करें। किसी भी तरह की पूजा या मांगलिक कार्य की सफलता हेतु आप ये दीपदान करते हैं तो वो आपकी पूर्ण होती है और धन समृद्धि भी बढ़ती है। घर में धन समृद्धि बनी रहे इसलिए भी दीपदान करते हैं। लक्ष्मी माता भगवान विष्णु को प्रसन्न करते हैं, उनकी कृपा हेतु दीपदान करते हैं। तो ये कुछ विशेष कारण हैं जो दीपदान किया जाता है और लाभदायी होता है।
पंडित जी, कार्तिक पूर्णिमा की पूजा विधि क्या है?
देखिए, कार्तिक पूर्णिमा के दिन सुबह किसी पवित्र नदी, सरोवर या किसी कुंड में स्नान करना बहुत शुभ माना जाता है और स्नान के बाद राधा कृष्ण का पूजन करें, दीपदान करें, तुलसी पूजन करें। मान्यता है कि इस दिन गाय, हाथी, घोड़ा, रथ और घी का दान करने से संपत्ति बढ़ती है और भेड़ का दान करने से ग्रह योग के कष्ट दूर होते हैं। कार्तिक पूर्णिमा का व्रत करने वाले अगर बैल का दान करें तो ये उन्हें शिव पद प्राप्त होता है, यानी शिवत्व की प्राप्ति होती है। कार्तिक पूर्णिमा का व्रत रखने वालों को इस दिन हवन जरूर करना चाहिए और किसी जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन भी कराना चाहिए। शाम के समय लक्ष्मी नारायण की आरती करने के बाद तुलसी जी की आरती भी करें और साथ ही दीपदान भी करें। घर की चौखट पर दीपक जलाएं। कोशिश करें कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन किसी ब्राह्मण, गरीब या जरूरतमंद को भोजन जरूर कराएं।
जी पंडित जी, कार्तिक पूर्णिमा के दिन श्री हरि की पूजा क्यों होती है?
कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान श्रीहरि की उपासना करने की परंपरा है, क्योंकि इसके पीछे मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन श्रीहरि की सच्चे मन से पूजा भक्ति करने से आपको सभी सुखों की प्राप्ति होती है। तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन चूंकि सभी चीजों की पूर्ति, पूर्णता श्रीहरि के चरणों से ही होती है, तो श्रीहरि का पूजन विशेष लाभदायी है।
पंडित जी, आपसे जानना चाहेंगे कि कार्तिक पूर्णिमा का जो ये विशेष पर्व है, क्या इसके लिए कोई खास मंत्र भी है जो पूजा में प्रयोग कर सकते हैं जिनका?
हाँ, खास मंत्र हैं जैसे कि ओम सोम सोमाय नमः।
जी।
दूसरा मंत्र है ओम विष्णवे नमः। तीसरा है ओम कार्तिकेय नमः और चौथा है ओम वृंदाय नमः। वृंदा माने तुलसी जी का ये मंत्र है।
जी।
और ओम केशवाय नमः, ये भगवान विष्णु का मंत्र है। इन मंत्रों का जप कर सकते हैं, इन मंत्रों से हवन में आहुतियां दे सकते हैं, भगवान की पूजा अर्चना कर सकते हैं।
जी। पंडित जी, ऐसा देखा जाता है कि घरों में कार्तिक पूर्णिमा का जब पर्व होता है तो सुबह से माता तुलसी की पूजा की तैयारियां शुरू हो जाती हैं और बहुत धूमधाम से उनकी पूजा की जाती है, लेकिन ऐसा क्यों होता है कि आज के ही दिन उनकी पूजा होती है?
देखिए, तुलसी पूजा का विधान है, तुलसी की पूजा करें।
जी।
तुलसी को माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है। कार्तिक पूर्णिमा को ही तुलसी पृथ्वी पर वनस्पति के रूप में आई, इसलिए आज कार्तिक पूर्णिमा के दिन उनकी पूजा का विधान है।
जी।
ऐसी मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन माँ तुलसी की पूजा करने वालों पर माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है। दूसरा कारण है, कि देव दीपावली व कार्तिक पूर्णिमा के दिन तुलसी जी की विदाई होती है।
जी।
तुलसी विवाह देवोत्थानी एकादशी के दिन होता है।
जी।
और चूंकि पहले जो विवाह होते थे तो उनमें से जो बारात होती थी वो चार दिन रुकती थी, तो एकादशी से ठीक चौथे दिन पूर्णिमा के दिन तुलसी जी की विदाई होती है। तो सभी लोग आप देखती होंगी कि बहुत सारी महिलाएं, माताएं अपने घर के तुलसी वृक्ष को बहुत अच्छे से सजाती हैं, उसे चूनर पहनाती हैं, उसमें सौभाग्य सौभाग्य की सामग्रियां अर्पित करती हैं और फिर इसके बाद उस पर तीसा यानी तीस दिनों की साठ बत्तियां बना करके उन साठ बत्तियों से आरती करती हैं, तीसा बना करके, और उन पर सिंदूर अर्पित करती हैं और ऐसी कामना करती हैं कि जिस प्रकार से माँ तुलसी हरी भरी हमेशा बनी रहती हैं, उनमें वृद्धि होती है, क्योंकि उनके जो दाने हैं वो इसी गमले पे गिरते हैं, एक वृक्ष से दस, दस से सौ से हजार, ऐसे बढ़ते हैं।
जी। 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 जी।
इसी प्रकार से हमारा कुल बढ़े, हमारा घर बढ़े, हमारा घर हरा भरा रहे। और ऐसा शास्त्रों में भी कहा गया है कि जिस घर पे तुलसी का वृक्ष होता है उस घर पर बहुत सारी परेशानियां, बहुत सारी आदि व्याधि उस घर की ओर नहीं देखते। यम भी उस घर पर नहीं जाते, यम के दूत भी नहीं जाते, ऐसा गरुड़ पुराण में आया है।
जी। जी पंडित जी, कार्तिक पूर्णिमा पर राशि के अनुसार किन चीज़ों का दान करें कि जीवन की जो परेशानियां हैं वो दूर हो जाएं?
देखिए, बहुत सारी धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा के दिन दान करने का हजारों गुना फल प्राप्त होता है। इसलिए इस दिन गरीबों को गर्म कपड़े, गर्म खाने की चीज़ें जैसे गजक इत्यादि जो चीज़ें हैं जो गर्मी पैदा करती, उष्णता पैदा करती हैं शरीर में, उनका दान किया जाता है।
जी। जी। जी।
क्योंकि इस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा करने से सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। इसके साथ ही धन की कमी भी दूर होती है। कहा जाता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन देवता दिवाली मनाते हैं, इसलिए इसे देव दीपावली भी कहते हैं। तो जान लेते हैं कार्तिक पूर्णिमा के दिन राशि के अनुसार आपको किन चीज़ों का दान करना चाहिए। मेष राशि के जातक कार्तिक पूर्णिमा के दिन गुड़ का दान करें। वही वृषभ राशि के जातक गर्म कपड़ों का दान करें तो बहुत अच्छा होगा।
जी।
और मिथुन राशि के जातक मूंग की दाल का दान करें। वह कर्क राशि के जातक चावल का दान करें और सिंह राशि के जातक गेहूं का दान करें। तथा कन्या राशि के जातक हरे रंग के चारा यानी जो गायों का चारा है वो हरा चारा, हरी घास, दूर्वा गायों को खिलाएं व दान करें। वह तुला राशि के जातक भोजन का दान करें। वह वृश्चिक राशि के जातक गुड़ और चने का दान करें। धनु राशि के जातक गर्म खाने की चीजें जैसे बाजरा और बाजरा है, तिल है, तिली है, इन सब चीज़ों का दान करें।
और मकर राशि के जातक कंबल का दान करें व कुंभ राशि के जातक काली उड़द की दाल का दान करें। मीन राशि के जातक हल्दी और बेसन की मिठाई का दान करें तो आपको बहुत दस गुना लाभ ज़्यादा प्राप्त होगा। तो इस देव दीपावली और कार्तिक पूर्णिमा के दिन अपनी राशि के अनुसार से भी आप ये दान कर सकते हैं।
पंडित जी, कहा यह जा रहा है कि कार्तिक पूर्णिमा पर इस बार चंद्र ग्रहण भी लग रहा है, कितना खास होने वाला है ये ग्रहण और किस तरीके के असर देखने को मिलेंगे इस बार?
देखिए, चंद्र ग्रहण सर्वार्थ सिद्ध योग और प्रवर्धमान योग में लगेगा, लेकिन ये उपछाया चंद्र ग्रहण है, वर्ष का अंतिम चंद्र ग्रहण होगा, किंतु भारत में ये ग्रहण दिखाई नहीं देगा और इसका प्रभाव देश पर नहीं पड़ेगा, सूतक भी नहीं लगेगा।
जी।
समस्त धार्मिक कृत्य, मांगलिक कृत्य होंगे, मंदिरों के कपाट यानी पट खुले रहेंगे।
जी।
कार्तिक पूर्णिमा के दिन वर्ष 2021 का दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण है और ये ग्रहण आंशिक चंद्र ग्रहण है जो कि भारत में केवल पूर्वोत्तर राज्यों में जैसे अरुणाचल प्रदेश, असम में ही थोड़ा सा आंशिक रूप से नजर आ सकता है, जबकि ये चंद्र ग्रहण उत्तरी यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और प्रशांत महासागर में ये पूर्ण रूप से दिखाई देगा। ये खंडग्रास चंद्र ग्रहण है जो कि ज़्यादा प्रभावी नहीं होता, लेकिन वैदिक धर्म के अनुसार हर ग्रहण का असर इंसान वानी मनुष्यों पर पड़ता है, इसलिए ग्रहण के वक्त की जो सावधानियां हैं उनको जरूर मानना चाहिए।
जी।
ये चंद्र ग्रहण <clears throat> 19 तारीख को दोपहर एक बजकर चार मिनट से प्रारंभ होगा और शाम को पांच बजकर बाईस मिनट पर समाप्त होगा। चंद्र ग्रहण का परम ग्रास दोपहर तीन बजकर तेरह मिनट को होगा।
जी।
तो इस जो समयावधि है, इस समयावधि पर आप चंद्र ग्रहण की जो सावधानियां हैं उनको माने। हाँ, एक विशेष बात शुभांगी जी कि जो महिलाएं गर्भधारण की हुई हैं, ऐसी महिलाओं को सावधानी रखना बहुत ज़रूरी है।
जी।
वो सावधान रहें, सतर्क रहें और इस चंद्र ग्रहण के समय जो समय अवधि है मध्याह्न की, दोपहर की, उस समय घर से बाहर ना निकलें और गेरू का लेप जरूर लगा लें व तुलसी दल डालकर ही भोज पानी पिएं, जल ग्रहण करें व भोजन करें, जिससे कि जो किरणें हैं, जो ऊष्मा है, उस ऊष्मा से आपको व आपके शिशु को किसी भी प्रकार की कोई समस्या न हो।
जी।
उससे बचने के लिए उस समयावधि पर घर के अंदर रहें तो अच्छा होगा।
जी पंडित जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए और इतनी सारी जानकारियाँ हमारे दर्शकों के साथ साझा करने के लिए। इस प्रोग्राम में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate J M D news flash.